om shanti. आज तेरह जून है, तो आइए सुनते हैं मीठे प्यारे बाबा के साकार मुरली के मुख्य आठ पॉइंट्स। पहला पॉइंट है, बाबा ने कहा तुम बच्चे शांति दूत हो। तुम बच्चे क्या हो? शांति दूत हो। शांति का बहुत बड़ा शस्त्र बच्चों को बाबा कहते मैंने दिया है। जबकि सारी दुनिया अशांत है तो तुम बच्चों के पास ये शस्त्र बहुत बड़ा है कि तुम सारी दुनिया को शांति प्रदान करने वाली रूहानी शस्त्रधारी सेना हो। तो बाबा ने कहा शांति की शक्ति का साधन क्या है? शांति की शक्ति माना शुभ संकल्प, शुभ भावना, और ये है नैनों की भाषा। माना जो हमारे अंदर चित्त में है शांति, वो हमारे नैनों से अन्य आत्माओं को दिखाई दे। जैसे बाबा कहते मुख से परिचय देते हो ना बाबा का, ऐसे ही अपने नैनों की भाषा से बाबा का अनुभव हो, अन्य आत्माओं को ये फील हो कि इनके नैनों में तो बाबा समाये हैं, भगवान समाये हुए हैं, ये तो शांति के अवतार हैं, ये अति श्रेष्ठ महान आत्माएं हैं, इनके जो नयन हैं ये दुनियावी नहीं है लेकिन अलौकिक हैं। तो बाबा कहते जब तुम अपने नैनों में मुझे समा लोगे तब तुम दुनिया की अशांत आत्माओं को शांति का दान दे सकते हो। और ये जो बाबा ने बच्चों को शस्त्र दिया है शांति फैलाने का, ये सबसे अमूल्य है जो किसी के पास भी नहीं है। और शांति की सारी दुनिया भिखारी है। तो हमने रोज अपने नैनों से शांति के वाइब्रेशंस सारे संसार को देने हैं। दूसरा पॉइंट है, बाबा ने कहा कि तुम बच्चे सदा निर्विघ्न रहो, कोई विघ्न आपकी स्थिति को रोके नहीं, आप निर्विघ्न आगे बढ़ते रहो, हर तरह से पुरुषार्थ में उड़ती कला का अनुभव हो। तो खुद भी निर्विघ्न रहना है और सबको निर्विघ्न बनाना है। तो यही है सबसे बड़ी सेवा और सच्ची सेवा। तीसरा पॉइंट है, बाबा ने कहा कि छोटे छोटे बच्चों को भी कम नहीं समझना है। जो छोटे छोटे बच्चे हैं वो बड़े बड़े बुजुर्गों को समझाएंगे, बाबा का परिचय देंगे तो कमाल हो जाएगी। उनको तैयार करो, कोई उनसे किसी भी प्रकार का प्रश्न पूछे तो यह जवाब देवे आगे से, है ना। तो इसके लिए बाबा कहते कुमारियां हो चाहे कुमार हो, तो बड़े बुजुर्गों को जब ये लोग समझाएंगे तब सब एकदम हैरान हो जाएंगे कि ये बच्चे भी कितना कमाल कर रहे हैं, ये स्वयं जो है भगवान का परिचय सुना रहे हैं, रचता रचना का राज जानते हैं। तो बाबा कहते हैं ये बड़ी नई बात होगी, तो बच्चों को भी ट्रेंड करना है।
चौथा पॉइंट है, बाबा कहते भारत जैसा पवित्र देश कोई नहीं है, क्योंकि ये सबसे बड़ा तीर्थ स्थान है, क्योंकि बाबा यहाँ पर आकर के सारी सृष्टि की सेवा करते हैं, है ना। तो बाबा कहते तुमसे कहीं पूछते हैं कि तुम भारत की क्या सेवा करते हो, तो बाबा कहते तुम उनको बोलो कि जो हम सेवा करते हैं वो तो कोई नहीं कर सकता, हम तो भारत को पतित से पावन बना रहे हैं, ना केवल भारत बल्कि सारी दुनिया को ही पतित से पावन बना रहे हैं।
बाबा कहते उनको कहो कि दुनिया चाहती क्या है, पीस चाहती है ना, तो हम क्या कर रहे हैं, पूरी दुनिया में पीस प्रॉस्पेरिटी की स्थापना कर रहे हैं, और वो भी बाप की श्रीमत पे चलकर, भगवान की श्रीमत पर हम चल रहे हैं। जो हम ये कार्य कर रहे हैं उससे आत्मा के हर तरह के दुख दर्द समाप्त हो जाएंगे। ऐसा कार्य तो दुनिया में कोई कर ही नहीं सकता। पांचवा पॉइंट है, बाबा ने कहा कि तुम बच्चों को जब खाना पकाना है तो स्पेशली बाबा की याद में रहना है, तब खाना बनाना है। तो खाने वाले का जो हृदय है वो शुद्ध हो जाएगा, बुद्धि शुद्ध हो जाएगी। लेकिन बाबा कहते कई बच्चे तो याद में बिल्कुल नहीं रहते हैं, कोई तो आधा घंटा रहते हैं, कोई दस मिनट, कोई पाँच मिनट। लेकिन जो बेहद का बाप तुमको इतना पवित्र बनाते हैं तो उनकी याद में तो तुम्हें बहुत ही प्यार से रहना चाहिए। छठा पॉइंट है, बाबा कहते तुम बच्चों को बाबा देखते हैं कई सवेरे सवेरे उठते हैं तो बहुत थके हुए होते हैं, जैसे फ्रेश नहीं बैठते हैं। तो बाबा कहते हठ करने की बात नहीं है, तुम भले चक्कर लगाओ, माना चल चल के भी सैर करते हुए भी तुम याद कर सकते हो, लेकिन रुचि से याद करो, खुशी से याद करो, अंदर में उछल आनी चाहिए, बाबा हमको क्या बना रहे हैं। बाबा की याद से ही हमें अति इंद्रिय सुख मिलता है, बेहद की खुशी मिलती है, खुशी का पारावार नहीं रहता है, और हम ही सच्ची गोप गोपियां हैं जिनको भगवान पढ़ाते हैं। तो बाबा कहते ऐसे मंथन करो, सवेरे सवेरे चल फिर के याद करो, चाहे सैर करते हुए, लेकिन ऐसी लाचारी हालत में याद में नहीं बैठना है। सातवां पॉइंट है, बाबा ने कहा कि तुम बच्चों को बाप का परिचय पहले समझाना है। जब भी कोई नया आता है अच्छी तरह समझाना है कि बाप क्या है, सुख का सागर है, पवित्रता का सागर है, शांति का सागर है, और सबके करेक्टर सुधारने के लिए सृष्टि पर आए हैं। खूब बाबा की महिमा करो। बाबा ने एग्जाम्पल दिया, जैसे मसाला कूटते हैं ना, कूट कूट के मसाला बिल्कुल महीन बना देते हैं, तो उसी रीति ज्ञान को अच्छी तरह से मंथन कर कर के फिर दूसरों को सुनाना है, है ना। और अच्छी तरह से बाबा का परिचय पहले पक्का कराना है, उसके बाद आगे बढ़ना है, और दैवी गुण भी स्वयं में धारण करने हैं।
आठवां पॉइंट है, बाबा ने कहा कि मैं सारी आत्माओं का उपकार करता हूँ। तुम बच्चों ने मेरे अपकार में कई कुछ कहा, लेकिन मैं फिर भी तुम्हारा उपकार करता हूँ। इसी प्रकार तुम बच्चों को भी सबका उपकार करना है। जैसे बाबा प्रेम का सागर है, तुम बच्चों को भी प्रेम का सागर बनना है। सबसे प्रेम करना है और बाप की याद में रहना है, पर किसी में बुद्धि फंसानी भी नहीं है, न्यारे प्यारे होकर के रहना है। ठीक है, ओम शांति।